दुनिया के हर देश की तरह हमारे देश में भी औरतों के प्रति अत्याचार कोई नई चीज़ नहीं है। पर हमारे देश में एक यूनिक चीज़ होती है जो शायद दुनिया में कहीं नहीं होती। हमारे देश में अलग बात यह होती है कि जब भी कोई ऐसा केस सामने आता है और लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं उस केस को और सवाल उठाते हैं भारतीय संस्कृति पर, तो लोग डिफेंस में आके ये बोलने लगते हैं कि हमारे देश में औरतों को देवी का दर्जा दिया गया है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे देश की संस्कृति पर सवाल उठाने की? सवाल उठाने हैं तो उस पर्टिकुलर क्राइम के बारे में उठाओ, उस पर्टिकुलर क्रिमिनल के बारे में उठाओ, उस पर्टिकुलर केस के बारे में उठाओ, पर संस्कृति पर सवाल मत उठाओ। क्योंकि अपेरेंटली जो देश औरतों को देवी का दर्जा देता है, जो धर्म, जो संस्कृति औरतों को देवी के समान मानता है, वो देवियों के खिलाफ कैसे हो सकता है? वो औरतों के प्रति अनजस्ट कैसे हो सकता है? समझने वाली बात असल में यह है कि जब हम औरतों को देवी का दर्जा देते हैं तो हम उन्हें डीह्यूमनाइज कर रहे होते हैं। अक्सर जब हम डीह्यूमनाइजेशन की बात करते हैं तो हम सोचते हैं किसी को लेस देन ह्यूमन समझना, पर यह एक अजीब प्रकार का डीह्यूमनाइजेशन है जहाँ पे हम किसी को मोर देन ह्यूमन बना देते हैं। किसी को मोर देन ह्यूमन बनाना भी डीह्यूमनाइजेशन है, क्योंकि at the end of the day जिसको आप देवी का दर्जा दे रहे होते हैं उससे आप इंसान का दर्जा छीन रहे होते हैं। वो अब इंसान नहीं रही, वो अब देवी बन गई है और उसके ऊपर जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो भी देवी लेवल के एक्सपेक्टेशंस होंगे, उसे अब इंसानों जैसा बर्ताव करने की परमिशन नहीं है। ये एक्सपेक्टेशंस एक पिंजरा बन जाती है और इस पिंजरे के अंदर जिसे डाला जाता है उसे अब कई चीज़ें करने की इजाज़त नहीं होती। उसे इजाज़त नहीं होती अपने बारे में सोचने की, उसे इजाज़त नहीं होती अपने सपने देखने की, उसे इजाज़त नहीं होती ऐसा कुछ करने की जो कि देवियाँ नहीं करती हैं। उसे शांत रहना पड़ेगा, उसे अकोमोडेटिंग रहना पड़ेगा, उसे दूसरों के सपनों के लिए अपने सपनों की कुर्बानी देनी पड़ेगी, उसे अकोमोडेट करना होगा। अगर वो इन एक्सपेक्टेशंस के पिंजरे को तोड़कर कुछ ऐसा करती है जो देवियों को नहीं करना चाहिए तो पूरा समाज उस पर टूट पड़ता है। क्या वो रात के नौ बजे घर के बाहर थी? देवियाँ तो ऐसा नहीं करती। क्या उसने ऐसे कपड़े पहन रखे थे? देवियाँ तो ऐसा नहीं करती। क्या वो एक लड़के के साथ घूम रही थी? देवियाँ तो ऐसा नहीं करती। और फिर एक ऐसा समय आता है जब अगर किसी औरत के साथ कुछ बुरा होता है तो हम उस बुरी चीज़ को जस्टिफाई करने लगते हैं उस औरत के कंडक्ट को लेकर। क्यों? क्योंकि हमने उसके कंडक्ट को देवियों वाला कंडक्ट डिक्लेयर कर दिया था और अब उसे कुछ और करने की आज़ादी नहीं है। और इन सब सवालों का सार असल में यह है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई एक आम इंसान जैसा बर्ताव करने की? उसकी हिम्मत कैसे हुई कि वो वो सब करे जो इंसान करते हैं? क्या उसे नहीं पता कि वो असल में एक देवी है? क्या उसे नहीं पता कि हमने उसे देवी का दर्जा दिया हुआ है? अगर आप सोचने जाएँ तो आप शायद ये पाएँगे कि ये देवियों वाली प्रॉब्लम सिर्फ औरतों के केस में नहीं है। मुझे कभी-कभी लगता है कि गंगा नदी काफ़ी ज़्यादा साफ होती अगर उसे देवी मानने की जगह हम उसे सिर्फ एक नदी मानते। दुनिया भर में ऐसी नदियाँ हैं जो बड़े शहरों से गुजरती हैं और उन शहरों के म्यूनिसिपल डिपार्टमेंट्स उन नदियों का देख-रेख करते हैं और उन नदियों को साफ रखते हैं। ऐसा क्यों है कि भारत देश में रिलीजियस सिग्निफिकेंस रखने वाली एक बहुत इंपॉर्टेंट नदी इतनी पोल्यूटेड है कि उसके पोल्यूशन को हटाने के लिए हर कुछ साल में सरकार बड़ी-बड़ी स्कीमें निकालती हैं और इन सब स्कीमों के बावजूद वो नदी पोल्यूटेड रहती है। मुझे लगता है कि अगर हम गंगा को एक नदी मानना शुरू कर दें तो शायद हम उससे वो एक्सपेक्टेशंस भी रखना बंद कर देंगे कि ये तो देवी है या इसको कोई गंदा कैसे कर सकता है। मैं एक atheist हूँ और मेरा ये पर्सपेक्टिव एक atheist पर्सपेक्टिव से आ रहा है, पर अगर आप atheist नहीं भी हैं तो भी आपको सोचना चाहिए कि क्या समाज में चीज़ों को देवी, देवता या डिवाइन चीज़ होने का दर्जा देकर हम समाज का नुकसान नहीं कर रहे हैं। At the end of the day हम सब इंसान हैं, पर हमारे समाज की एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हम एक दूसरे को इंसानों के रूप में देख नहीं पाते हैं। और शायद उसके पीछे जो कारण है वो ये है कि धर्म ने हमें ऐसी ऐसी कैटेगराइजेशंस में बांटा हुआ है जो कि हमारा जो असली स्वरूप है इंसान, वो हम सबसे छुपा लेता है, एक दूसरे से छुपा लेता है। जिस दिन हम औरतों को सिर्फ एक इंसान के रूप में देखना शुरू कर पाएंगे, उस दिन शायद इस समस्या के समाधान की शुरुआत हो जाएगी।